नमश्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपका इस द्यान के सेस्षन में पूरिमा के अथे पे और एक बार फिर से गुरुपूरिमा के सब को बहुत बहुत बधाई हो इस सेशन के चर्ण है नहीं बता देता हूँ एक बार अभी हम डिस्कोर्स सुनेंगे पांच मिनिट का इसमें और शोई बताएंगे कि ओम का उचारन कैसे करना है किस तरह से हम ओम की मां की गूंच करेंगे उसके बाद मां की धुन है मांकार ओंकार की 22 मिनट तक वो बैठके ही करनी है पीट को सिधा रखते बैठना है आराम से और फिर घुन करनी है गूंच करनी है जैसे ही गूंच खत्म हो फिर लेट जाना है 10 से 12 मिनट आखिर में तीन बैल होंगी वो बैल होने के बाद आप रिलेक्स करें और कोशिश करें उसके बाद थोड़े दिर शांत ही बैठें मन में रदय में गुरू का भाव गुरू के प्रति स्मर्पन का भाव श्रधा का भाव और ये पूरा जीवन गुरू को स्मर्पित अपने गुरू को नमन अपने गुरू का स्मर्ण शुरू करते हैं इस शेशन को थैंक यू ओंकार के पाठ को कहा जाता है मैं भी तुम से कहूंगा एक घड़ी चौबीस घड़ी में निकाली लेनी चाहिए जब तुम कुछ भी ना करो खाली बैठ जाओ ओंट बंद कर लो जीप को तालू से लग जाने दो रीड सीथी हो और तुम भीतर ओंकार का नात करने लगो ओंकार के नात का भीतर करने का मतलब है तुम ओंट से आवाज बाहर मत निकालो अंदर ही गुझाओ लेकिन गुझाओ इतने जोर से कि बाहर लोगों को सुनाई पड़े ओंट से ना निकले सुनाई जरूर पड़े तुम्हारे रोएं रोएं से निकले तुम्हें गुझ बन जाओ बड़ा मीठब अनुभव होता है बीतर जैसे अमर जढने लगता है थोड़े ही दिनों ने और ये अभी असली उंकार नहीं नकली उंकार इतना कर देता है तो असली की तो बात ही मत करो उसकी तो कोई तुलना ही नहीं हो सकती तुम सर्फ आँख बंद करके रिर्ड सिधी करके रिर्ड सिधी इसलिए ताकि तुम्हारे बीतर सारा सूनी सिधा खड़ा हो जाए और तुम उंकार को गुंञाने लगो जब स्वास बाहर जाए तो तुम उंकार की ध्वनी करो बीतरो अओ जब स्वास बीतर जाएगी तब तो ध्वनी ना कर पाओगे तो एक रिदम, एक लैपैदा हो जाएगी स्वांस बाहर जाएगी तुम स्वांस को ओंकार की ध्वनी से भर दो फिर स्वांस भीतर जाएगी सुन रहेगा फिर स्वांस बाहर जाएगी फिर ओंकार की ध्वनी करो इतने जोर से कि बाहर कोई गुजरता हो तो सुनाई पड़े जैसे मधुमक्खियों का जत्था जा रहा हो तो एक गुंज मालूम पड़ती है ऐसी गुंज बाहर मालूम पड़ेगी और वो गुंज तुम्हारे सरील को भी स्वस्थ करेगी तुम्हारे बिखरे मन को बांधेगी और तुम्हारे बीतर एक अपूर वसांती का जन्ब होगा और एक मस्ती चा जाएगी द्वनी की अपनी सुरा है इसलिए तो संगित सुनते सुनते तुम्हारा सिर हिलने लगता है जैसे सरावी का हिल रहो अगर तुमने अपने बीतर उंकार के नाथ को गुजाया और ध्यान रखना कि ये तुम्हारा नाथ है अभी तुम्हें असली नाथ का पता ही नहीं तो भी तुम्हारे बीतर एक मस्ती पैदा होगी तुम एक मद मस्ती में जीने लगोगे तुम चलोगे और ढंग से इस फूरती और होगी उठोगे और ढंग से आँखों में एक नसा चाया रहेगा जैसे जिन्दकी में एक पहली दफ़ा उत्सव की घड़ी आई है अगर तुम इस तरह उंकार की द्वनी करते रहो करते रहो करते रहो किसी दिन अचानक तुम पाओगे कि तुम्हारी धुनी तो जारी है ही एक और धुन तुम्हारे भीतर पैदा हो रही यह उसी दिन पैदा होती जिस दिन तुम्हारी वीना पूरी कस जाती और तयार होती साज राजी होता है उस दिन तुम पाओगे तो एक धुनी तो तुम कर रहे हो, जो अब कुछ भी नहीं, एक फीका स्वर है, कार्बन कापी है, असली धुनी पैदा भो रही है, तब तुम अपनी धुन को बंद कर देना, तब तुम सुनने वाले बन जाना, अब तक तुम करता थे, अब तुम सुनने वाले बन जाना, अ अब तुम प्राणों को थाम लेना क्योंकि भीतर जो गट रहा है वो अपूर्व है वो अतुलनी है उसकी कोई उपमा नहीं भीतर अम्रस की धार बहने लगेगी रोँ रोँ किसी अपूर प्रकास से भर जायेगा अंधकार गया दुर दिन गये महासुक बरसेगा मिलन का च्छन करीब आ गया उँकार तुम जुरू करो मगर तुम खींचे मत जाना और प्रतिशा करना उस दिन की जिस दिन बीतर का उँकार फूटने लगे उस दिन तुम जिद मत करना अपने उंकार को थोपने की उस दिन तुम बिलकुल चुप हो जाना तुम्हारा उंकार तो सिर्फ आयोजन था ताकि रास्ता बन जाए उस उंकार के बहने के लिए ताकि तुम्हारे यंत्र में मार्ग बन जाए उस उंकार को जिलने के लिए तुम्हारा उंकार तो सिर्फ पूर्व तयारी थी रेहरसल था असली नाटक तो तब सुरू होता है जब तुम्हारा उंकार तो गया और उसका उंकार सुरू हुआ एक उंकार सथनाम जब जब तुम्हारा उंकार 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 सुरू होता है जब तुम्हारा उंकार सुरू होता है जब तुम्हारा उंकार सुरू होता है झाल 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 झाल